Hello everyone, welcome to all of you our online YouTube class. This is Shani Kumar Gupta. Today we are discuss about our new chapter of class 12th Hindi. तो चलिए आज हम बात करते हैं आज आपके हिंदी के part six six number chapter यानी छः नंबर चैप्टर के। इसमें आपको मिलेगा कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर जो आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप सभी को भी पता है कि आपका एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। एक लेखक और एक पत्र के रचनाकार कौन है? भगत सिंह है। भगत सिंह का जन्म कब हुआ था? तो आपको यहाँ पे पता है ऑलरेडी कि कौन कौन है। तो भगत सिंह का जन्म 28 सितंबर 1907 को हुआ था। चलिए इसके बाद देखते हैं आपको भगत सिंह का निधन कब हुआ था। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है। चलिए आगे देखते हैं फिर। तो भगत सिंह का निधन कब हुआ था? 23 मार्च 1931 को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भगत सिंह के पिता का नाम क्या था? तो सरदार किशन सिंह। और भगत सिंह का माँ का नाम क्या था? तो विद्यावती देवी। और उनके चाचा का नाम क्या था? तो अजीत सिंह। ध्यान रखिएगा कभी कभी क्वेश्चंस में चाचा जी के बारे में इनके बहुत चर्चे है, क्योंकि इनके चाचा जी के साथ इनका जीवन ज़्यादा व्यतीत होता था, इसलिए इनके बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भगत सिंह के पिता और चाचा किसके सहयोगी थे? तो ये जो थे आपके लाला लाजपत राय जो थे उनके सहयोगी थे। फिर देखते हैं भगत सिंह किस उम्र में क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल हुए? तो वो जो जो उनका एज था वो कौन सा एज था? वो था ट्वेल्व ईयर्स के। जब वो ट्वेल्व ईयर्स के थे तभी से वे क्रांतिकारी में शामिल हो गए। फिर भगत सिंह ने चंद्रशेखर आज़ाद के साथ मिलकर सिंध किस संघ का गठन किया? तो हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक पार्टी। और चौरा चौरी कांड कब हुआ था? तो 1922 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपको, इलेवन नंबर क्वेश्चन है, भगत सिंह के अनुसार आत्महत्या क्या है? तो आ, भगत सिंह के अनुसार आत्महत्या आत्महत्या जो होता है वो एक कायरता, डरपोक जो होता है वो होता है। फिर भगत सिंह का पैतृक गांव कहाँ है? तो आपको है पंजाब में। और ये कौन सा जगह? खटकर कला जो है वो आपको पड़ता है पंजाब में, वहीं पे इनका पैतृक गांव, ठीक है। फिर नेक्स्ट देखते हैं आपको, भगत सिंह को फांसी का सजा कब मिला था? तो 23 मार्च उन्नीस सौ वाला पत्रिका, मतवाला पत्रिका कहाँ से निकलता था? तो ये कोलकाता, कलकत्ता है जिसको अभी कोलकाता कहा जाता है। अब विद्यार्थी और राजनीतिक, विद्यार्थी और राजनीतिक शीर्षक संबंध किसका लिखा हुआ है? तो वो है आपको भगत सिंह का। प्रताप के संस्थापक कौन है? तो वो गणेश शंकर विद्यार्थी जी हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं आपको, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, भगत सिंह ने अपने लिए सजा और संबंध में, सजा के संबंध में क्या विश्वास था? तो उनको विश्वास था कि हमें मृत्युदंड ही होगा, फिक्स है। फिर देखिए, सन 1926 में भगत सिंह ने किस दल का गठन किया? तो वो नौजवान भारत सभा का गठन किए थे। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको, भगत सिंह प्रभावित थे किससे? कार्ल मार्क्स के जीवन से। वो जो थे कार्ल मार्क्स के जीवन से प्रभावित थे। नेक्स्ट है, मैं नास्तिक क्यों हूँ, यह किसका लेख है? ये भी एक भगत सिंह का ही लेख है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन 21 नंबर है, कुलवीर सिंह और कुलतार सिंह यानी करतार सिंह भगत सिंह के कौन थे? तो ये दोनों उनके भाई थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपको, भगत सिंह ने किस, किसको पत्र लिखा था? तो ये पाठ से संकलित पत्र है, यानी सुखदेव जी को पत्र लिखा था। भगत सिंह के हृदय में किस भावना को कोई स्थान नहीं था? तो प्रेम का। कौन सा संबंध, कौन सा निबंध भगत सिंह का लिखा हुआ नहीं है? तो एक परिवेश जो है इस और टॉपिक है जो आपको इसमें नहीं दे, बस इसमें वन मार्क्स क्वेश्चन दिया गया है, इसलिए छोटा सा है परिवेश। फिर भगत सिंह ने अपने नेतृत्व में पंजाब में नौजवानों को भगत भारत सभा गठन कब किया था? तो ये 1926 में हुआ था। और 1914 में भगत सिंह किस पार्टी की ओर से आकर्षित थे? तो वो पार्टी था गद्दर पार्टी। भगत सिंह को कांग्रेस तथा महात्मा गांधी से मोहभंग कब हुआ? मतलब महात्मा गांधी से और कांग्रेस से मोहभंग इनका कब हो गया? तो 1921 इनका जो मोह था 1921 में भंग हो गया था। नेक्स्ट देखते हैं, भगत सिंह गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा निकाली जाने वाली पत्रिका किससे जुड़ी हुई थी? तो प्रताप से जुड़ी हुई थी। ठीक है, अब देखिए भगत सिंह किससे घृणित तथा कायरतापूर्ण मानते थे? ये आपको ऑलरेडी पहले बताया गया, आत्महत्या को। चलिए फिर नेक्स्ट देखते हैं, इसमें थर्टी नंबर क्वेश्चन है, प्रेस, प्रेस क्रोमटिकिन कौन था? तो ये अर्थशास्त्र के एक विद्वान थे। बंदी जीवन, बंदी जीवन किसकी कृति है? ये आपको सच्चिदानंद सान्याल जी का है। भगत सिंह के पिता कितने बार जेल गए? तो वो आपको सेवन। फिर देखिए भगत सिंह ने नौजवान सभा की शाखाएं कहाँ तक स्थापित की? तो ये विभिन्न सात विभिन्न शहरों में वो स्थापित किए थे। अब फिर देखिए भगत सिंह का षड्यंत्र केस में फांसी की सजा किस में? तो लाहौर, लाहौर जो ये गलत लिखा हुआ है, थोड़ा सा आप सही कर लीजिएगा इसको, ठीक है ना, ये लाहौर होता है, तो लाहौर के फांसी में इनको सजा हुआ था, ठीक है। अब प्रथम विश्व युद्ध में इंग्लैंड किसके विरुद्ध लड़ा था? तो ये था आपको जर्मनी के विरुद्ध। किसके विरुद्ध लड़ा था? जर्मनी के विरुद्ध। भगत सिंह के आदर्श पुरुष कौन थे? तो करतार सिंह थे, ठीक है। फिर भगत सिंह किसका चित्र पॉकेट में रखते थे? करतार सिंह, ठीक है। फिर देखिए भगत सिंह को अपने मित्रों के साथ केंद्रीय असेंबली में बम कौन कब फोड़ा था? तो आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. इकतीस को भगत सिंह को फांसी का सजा मिला। नेक्स्ट देखते हैं तो मत।